जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, पितृ पक्ष में हर कोई इंसान श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान करता है, जिससे उनके पितृ तृप्त हो जाएं और उन्हें शुभ आशीष प्रदान करें। देखा जाए तो हमारे पितृ, हमारे पूर्वज कई तरह के होते हैं। उनमें से कईयों ने तो दूसरा जन्म भी लिया होगा और बहुतों ने पितृलोक में स्थान भी प्राप्त किया होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो पितृ पितृलोक में स्थान प्राप्त कर लेते हैं, वो हर वर्ष श्राद्ध पक्ष में अपने वंशजों को देखने आते हैं, उनसे मिलने आते हैं। उस वक्त वे उन्हें आशीर्वाद या श्राप देकर चले जाते हैं। अगर वो अपने वंशजों के कर्मों से खुश होते हैं तो उन्हें आशीर्वाद प्रदान करते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर वो उनके कर्मों से दुखी रहते हैं या उनकी भावना को कोई ठेस पहुंचती है तो वो उन्हें आशीर्वाद नहीं बल्कि श्राप देते हैं। अब यह सवाल उठता है कि हम कैसे जानें कि हमारे पितृ हमसे प्रसन्न हुए या नहीं। हमने श्राद्ध किया, तर्पण किया, पिंडदान भी किया, लेकिन ये कैसे पता करें कि हमारे पूर्वज हमसे खुश हुए या नहीं। तो आज की इस वीडियो में इसी विषय के बारे में चर्चा रहेगी। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब बात करते हैं कि श्राद्ध पक्ष में आपने सब काम किए, अपने पूर्वजों का श्राद्ध किया, तर्पण किया और गरीबों को भोजन भी खिलाया, पिंडदान किया, लेकिन अब ये कैसे पता किया जाए कि आपके पूर्वज आपसे खुश हुए हैं या नहीं। दोस्तों, पहला तरीका है जिस घर में बहन, बहू, बेटी, पत्नी, नारी जाति का सम्मान किया जाता है या फिर आपके घर में नारी जाति प्रसन्न है, खुश है, तो आपके पूर्वज आपसे निश्चित ही प्रसन्न हुए हैं और आपको शुभ आशीष देकर गए हैं। कहते हैं कि जिस घर में स्त्री के आंसू गिरते हैं या उन्हें सताया जाता है तो वहाँ पितृ कभी प्रसन्न नहीं होते, वहाँ सब कुछ नष्ट हो जाता है। तो दूसरा तरीका ये है कि अगर आपकी संतान आपका सम्मान करती है, आपकी भावनाओं की कद्र करती है, आपकी आज्ञा का पालन करती है, तो ये माना जाता है कि आपके पितृ आपसे प्रसन्न हुए हैं। तीसरा ये है कि अगर आपके सपने में आपके पूर्वज आकर आपको आशीर्वाद देते हैं या सपने में कोई सांप आपकी सुरक्षा करते हुए नज़र आए तो ये माना जाता है कि आपके पितृ, आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न हुए हैं।
पितरों के प्रसन्नता के अन्य लक्षण ये भी हो सकते हैं कि ज्योत अच्छे से ऊपर की तरफ उठे, ज्योति की ज्वाला अच्छी हो, श्राद्ध पक्ष में रुके हुए कार्य संपन्न होने लगें, अचानक धन लाभ हो जाए, घर में किसी मृत व्यक्ति को याद करते ही कोई कार्य संपन्न हो जाए, तो ये इस ओर इशारा करता है कि आपके साथ आपके पितरों का सहयोग है, आपके पितरों का आशीर्वाद आपके ऊपर है। तो दोस्तों, इन बातों से आप पता लगा सकते हैं कि आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न हुए या नहीं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।